नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का General Discussion की इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर, जहां पर हम आज एक महत्वपूर्ण टॉपिक जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का जो डीपीएसपी है उस पर डिस्कस करने का प्रयास करेंगे। पहले हमने अपने पॉलिटी की क्लास में ऑलरेडी जो Fundamental राइट्स की जो जितने भी basic concept थे और उससे संबंधित जितने भी तथ्य थे उसको हम लोगों ने चार वीडियो के माध्यम से जानने का प्रयास किया और उसमें ऐसी बहुत सी सारी बातें बताई गई आप लोगों को जो एक कंसेप्ट के बेस के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट थे। उसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए मैंने आज एक नया टॉपिक लिया है डीपीएसपी का, जो हमारा जो Fundamental राइट जो है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट थ्री में आता है और जो हमारा जो डीपीएसपी है वो हमारा पार्ट फोर में आता है। तो ऑलरेडी हमने पार्ट थ्री को बहुत अच्छे से काफ़ी जितने भी होने चाहिए उसका डिटेल मैंने बताने का प्रयास किया है। लेकिन ऑनलाइन क्लासेस जो होते हैं उसमें कुछ अपनी लिमिटेशन है, तो अपनी तरीक़ा से जितना बेस्ट होने का प्रयास होता है मैं उसमें अपना बेस्ट देने का प्रयास करता हूँ। तो उसी सीरीज को मैं यहाँ पर आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहा हूँ। तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिए। इससे होता क्या है कि जब भी हम वीडियो बनाते हैं तो उससे हम लोगों को मोटिवेशन मिलता है। हमारे जितने भी टीम मेंबर हैं उन लोगों को भी मोटिवेशन मिलता है कि आप लोगों का सपोर्ट मिलता है। और इन फ्यूचर में ऐसा हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग भी सपोर्ट करेंगे और पहले भी करते आए हैं। और जल्द ही इसी प्लेटफॉर्म पर जितना भी पॉसिबिलिटी है उसमें प्रयास किया जा रहा है कि जो भी पीसीएस और UPSC लेवल की जो क्लासेस हैं जो आप लोगों के समय प्रेजेंट करने का प्रयास किया जाए। पॉलिटी उम्मीद करता हूं कि मैं जैन फरवरी तक कंप्लीट करूं जितना भी है, जैसे मैंने Fundamental राइट को कंप्लीट किया है। आज मैं डीपीएसपी का क्लासेस ले रहा हूं, तो प्रयास मेरा रहेगा कि जल्द से जल्द जो भी एक अंडरस्टैंडिंग हो आप लोगों के समक्ष वो प्रेजेंट हो जाए, कि ताकि उसके बाद आप लोग जब बुक पढ़ें तो चीज़ें आसान लगना शुरू हो जाती हैं। तो आ, आज बात करेंगे हम लोग डीपीएसपी का। This is me Chandan kumar Singh, आप ऑलरेडी मेरे नाम से वाकिफ़ हैं। तो चलते हैं पीडीएफ की तरफ। जो हमारा जो basic concept होगा उसे पीडीएफ के माध्यम से जानने का प्रयास करेंगे। तो जो डीपीएसपी जो है हमारा, जो हमारा मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बताने का प्रयास किया पहले ही कि जो हमारा जो Constitution है उस Constitution के जो पार्ट जो फोर है उसमें मेंशन किया गया है, जहां हम लोगों ने आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक हम लोगों ने बात किया Fundamental राइट में। अब जो जो पार्ट फोर जो स्टार्ट होता है वो पार्ट फोर स्टार्ट होता है आर्टिकल 36 से लेकर के 51 तक, जो पार्ट फोर में आता है। तो सबसे पहले इसमें कुछ इसका जो बेसिक है उसको जानने का प्रयास करते हैं कि जो directive principle of state policies जो हैं उसका जो एक ब्रीफ हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है इसको जानने का प्रयास करते हैं। जो डीपीएसपी है अगर उसको हिंदी में जानने का प्रयास करें तो उसको राज्य के नीति निर्देशक तत्व के नाम से जाना जाता है। जो मान के चलिए जब हमारा जो Constitution जो बन रहा था उस समय मल्टीपल हमारे पास ऑप्शन थे, जो हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशनल मेकर जो थे भीमराव अंबेडकर हो गए, समथिंग और भी मेंबर जो लोग थे, तो उन लोगों ने जितने भी आ, अपना आ, जो नंबर ऑफ कंट्रीज थे उस समय या उस समय जो ऑलरेडी जो Constitution लिखे जा चुके थे उन लोगों ने उसका स्टडी किया और उस उस स्टडी के आधार पर उन्होंने मतलब जो 1947 का जो सिचुएशन था उस सिचुएशन के अकॉर्डिंग उन्होंने Constitution डेवलप करने का प्रयास किया। तो उसी में जैसे उन्होंने जब आयरलैंड का जब Constitution इन्होंने पढ़ा तो उन लोगों को मतलब जो डीपीएसपी का जो कंसेप्ट था उन लोगों को अच्छा लगा। तो उन्होंने आयरलैंड से जो डीपीएसपी का कॉन्सेप्ट है जो हमारे Constitution में डाला गया यहाँ पर। लेकिन यहाँ पर एक मजे की बात यह है कि जो आयरलैंड जो country है वो आयरलैंड country डीपीएसपी का कंसेप्ट जो है वो स्पेन से ले चुका है, ठीक है। तो अगर एक एंगल से देखा जाए तो डीपीएसपी का जो कॉन्सेप्ट है पहले Spain, then Ireland and then India. तो इसका जो जो बेसिक जो फंडा है उस डीपीएसपी के माध्यम से ये चीजें कुछ प्रावधान इस प्रकार का किया जाता है कि जैसे आ, हमने Fundamental राइट में जानने का प्रयास किया कि हम भारत के लोग हैं, we the people, जो हम अपने प्रियम्बल में पढ़ते हैं, इनिशियली जो स्टार्ट होता है we the people, हम भारत के लोग। तो हम भारत के जो लोग हैं उसमें हमारा राइट क्या होना चाहिए, राइट। तो उसमें हमने ये जानने का प्रयास किया गया कि राइट क्या है। अगर हमारा राइट का अगर किसी प्रकार का अगर हस्तक्षेप होता है या जो हमारा राइट नहीं मिल पाता है या इलीगल तौर पर जो हमें चाहिए वो चीज़ें नहीं मिल पाता है, तो उसके लिए हमारे पास ऐसा टर्म्स एंड कंडीशन जो है वो उस टर्म्स एंड कंडीशन के माध्यम से हम क्लेम कर सकते हैं और क्लेम कर करके वो जो हमारा राइट है वो राइट हम पा सकते हैं।
इसका बहुत अच्छे से हम लोगों ने डिस्कस Fundamental राइट की क्लास में ऑलरेडी कर लिया है। अगर आपने अगर उस वीडियो को नहीं देखा है तो लगभग चार लेक्चर हैं, लगभग चार घंटे के आसपास, उसको आप जरूर देखें, आपके अंदर एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी। तो लेकिन डीपीएसपी का एक कॉन्सेप्ट था कि कुछ ऐसे एक प्रकार का राइट ही है कि 1947 के लिए कुछ ऐसी चीजें जो थी उस समय, जो हमारे उस समय इकोनॉमिकल एंगल से उस समय सुटेबल नहीं बैठ रहा था, तो उसको डीपीएसपी में एक लिस्ट बनाया गया और लिस्ट में डाल दिया गया कि अगर फ्यूचर में अगर किसी प्रकार का अगर हमें कुछ डेवलपमेंट करना है, कुछ ऐसे प्रावधान लाना है अकॉर्डिंग टू सिचुएशंस कि अगर 1947 में जैसी दुनिया चल रही थी वो 57 में नहीं होगी, 67 में नहीं होगी, उसी टर्म को बढ़ते हुए आज हम लोग दो हज़ार इक्कीस में आ चुके हैं। तो जो सिचुएशन 1947 में जो था वो तो आज नहीं है। उस समय चाहे यह ह्यूमन नेचर हो या कॉन्स्टिट्यूशन हो, चाहे हमारा environment हो, चाहे अदर एक्टिविटीज हो, ऐसा माना जाता है कि हर समय कुछ ना कुछ लाइफ में जो होती होती है वो चीज़ें चेंजेबल होनी चाहिए। अगर समय के साथ अगर आप किसी किसी भी चीज़ में अगर आप उसमें अगर चेंजेस नहीं करते हैं तो वो चीज उस उसमें बहुत प्रकार की समस्याएँ होना प्रारंभ हो जाती है। तो उसी तरह डीपीएसपी जो है, उस डीपीएसपी में एक नंबर ऑफ लिस्ट दे दिए गए कि अकॉर्डिंग टू सिचुएशन जैसे जैसे हमारा country जो है उसमें अगर आ, ऐसे जैसे जैसे हमारा इकोनॉमिकल ग्रोथ जैसे जैसे होते जाएगा, उसमें से जो भी हमारा आ, अगर उस समय की जो गवर्नमेंट होगी उसे ऐसा लगेगा कि हमें इस प्रावधान को मतलब एज ए राइट के तौर पर, मतलब Fundamental राइट के तौर पर लागू करना चाहिए, तो वह लागू कर सकती है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर समझने का प्रयास करते हैं कि अगर जो जितने भी बच्चे हैं, चौदह साल तक के बच्चे हैं, जब आर्टिकल मतलब 45 की बात करते हैं, आर्टिकल 45 that means DPSP के ही अंडर आएगा। तो आर्टिकल 45 पे स्पष्टली क्लियर करता है कि आप जो गवर्नमेंट हमारी जो होगी वह बच्चों को 14 साल तक फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन देगी। लेकिन एक पल के लिए आप सोचिए कि क्या 1947 में जिस समय हमारी मतलब नियर अबाउट लिटरेसी रेट काफ़ी कम थी, इकोनॉमिकल ग्रोथ एकदम से मतलब बैक फुट पर थे। तो उस समय क्या गवर्नमेंट अभी अपना इकोनॉमिक कंडीशन जो था उसको स्ट्रॉन्ग करे या इस लिटरेसी रेट पर मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट देना शुरू करे? तो इसी तरह उसको लागू अब अगर आप देखा जाए तो मतलब बाद में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया गया और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके उसको मतलब आपको अगर पता हो तो आर्टिकल मेरे ख्याल से 21 क्लोज ए में डाल दिया गया। तो अभी ऐसा प्रावधान है कि आपको मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन देना है ऑलमोस्ट चौदह ईयर के बच्चों तक के लिए। तो उसी तरह इसमें अगर आर्टिकल 36 से इक्यावन के बीच में बहुत सारे प्रावधान हैं और एक एक आर्टिकल की बात हम वीडियो के माध्यम से जानने का प्रयास करेंगे। तो बस जस्ट मैंने ये प्रयास किया बताने की कि आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आ जाए कि हम जो पढ़ना शुरू कर रहे हैं उसका वे क्या है, राइट। तो उसी एंगल से मतलब मेरे कहने का मतलब है कि मतलब जो डीपीएसपी जो है हमारा एक प्रकार का मतलब हमारा राइट ही है, लेकिन राइट जो है उस मतलब अनक्लेमेबल है, मतलब आप उस पर क्लेम नहीं कर सकते हैं। जैसे मानते हैं कि यूनिफॉर्म सिविल कोड आर्टिकल 44 में मेंशन किया गया है, लेकिन आप यूनिफॉर्म सिविल कोड के लिए किसी प्रकार का क्लेम नहीं कर सकते हैं क्योंकि it is the part of the DPSP, right. लेकिन वहीं अगर आप आ, आ, बात करें आर्टिकल आप 14 हो गया, आर्टिकल 15 हो गया, आर्टिकल 19 हो गया, आर्टिकल 21 हो गया, या मतलब बात करें मतलब ऑलमोस्ट मैं Fundamental राइट की बात कर रहा हूँ, आपको उसमें किसी प्रकार का अगर मतलब राइट का हनन होता है तो आप वहां पर क्लेम कर सकते हैं। लेकिन डीपीएसपी में, में क्या है कि आप इसमें क्लेम नहीं कर सकते, राइट। उम्मीद है कि आप लोगों का जो ये समरी जो था आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि जो डीपीएसपी का क्या प्रावधान है। अब डीपीएसपी में कुछ इसकी अपनी विशेषताएं हैं, थोड़ा सा इसको समझने का प्रयास करते हैं, फिर अपने आ, मैं जेन्युइनली जो चीज़ें हैं उसको बताने का प्रयास कर रहा हूँ। फिर आ, इसमें आप पीडीएफ जो है हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन जो मैं बताने का प्रयास कर रहा हूँ उसको आप समझने का प्रयास कीजिए। तो सबसे पहले मैं कुछ आर्टिकल की बात करूंगा यहाँ पर। जैसे डीपीएसपी में जो आर्टिकल जो 36 है उसमें सिंपली स्टेट को डिफाइन किया गया है कि what is state. अब आप यहाँ पर थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन होगा कि स्टेट तो ऑलरेडी हमने Fundamental राइट में भी पढ़ा है आर्टिकल 12 में, लेकिन फिर यहाँ आर्टिकल 36 में फिर स्टेट का डेफिनेशन क्यों दिया गया है? तो इसमें कोई डिफरेंस नहीं है, जस्ट जो डिफिनेशन आर्टिकल 12 में जो है स्टेट का डेफिनेशन, वही स्टेट का डेफिनेशन जो है यहाँ पर आर्टिकल 36 में मेंशन किया गया है। बस यही डिफरेंस समझने की बात है कि वो Constitution के पार्ट थ्री में है और ये जो है आपका Constitution के पार्ट फोर में मेंशन किया गया है।
अगर आ, मतलब जो ये डीपीएसपी का जो कॉन्सेप्ट है तो जो आ, जो जो नाइनटीन थर्टी फाइव का जो मतलब जो जिसे जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना था तो जो ब्रिटिशर्स जो लोग जो थे तो उन लोगों ने भी अपना एक कानून बना रखा था रेगुलेटिंग एक्ट के तौर पर, जिसको आप जानते हैं, जो सेवेंटी सेवेंटी थ्री से लेकर के लगभग हमारे जो भी कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना था तब तक के लिए वह इन बिटवीन वह रनिंग में था। तो उसी का जो जो भारत सरकार अधिनियम जो 1935 था उसमें इसका आ, मतलब एक प्रकार का मतलब मेंशन था। तो उसमें डीपीएसपी जो मेंशन था उसमें एक प्रकार का जैसे मानते हैं कि जो भी कमांड ब्रिटिशर्स देते थे यहाँ पर, तो जो भी यहाँ पर गवर्नर होते थे, गवर्नर जनरल होते थे, उस उनके जो कमांड मिलते थे उसको ये लोग इम्प्लीमेंट करके ये ग्राउंड स्तर पर लाने का प्रयास करते थे। लेकिन यहाँ पर जो अभी के जो डीपीएसपी जो हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन में जो मेंशन किया गया है उसमें ये प्रावधान किया गया है कि यह सिर्फ और सिर्फ मतलब जो हमारा जो एग्जीक्यूटिव बॉडी है, एग्जीक्यूटिव बॉडी जिसको मेरे ख्याल से आप लोग हिंदी में कार्यपालिका कहते हैं, और विधायिका, इन दोनों के बीच में मतलब इसको रखने का प्रयास किया गया है कि अगर मानते हैं कि अगर हमारे जो एग्जीक्यूटिव बॉडी है, मतलब एक पल के लिए मानते हैं कि जो हमने कानून बनाया, ठीक है, और उस कानून बना करके हमको जो इम्प्लीमेंट करेगी वही तो हमारी मतलब एग्जीक्यूटिव बॉडी होगी, मेरे ख्याल से कार्य कार्यपालिका होगी। विधायिका क्या करती है, ये कानून बनाती है, और वहीं जो मेंबर जो होते हैं उस नियम को ग्राउंड स्तर तक लाने का प्रयास करते हैं, राइट। तो ये प्रावधान इन दोनों के बीच में किया जाता है कि जैसे अब आपको कानून बनाने हैं तो कानून बनाने हैं तो मतलब अगर आप कानून बना रहे हैं तो आपको इतना ध्यान जरूर होना चाहिए कि डीपीएसपी में कुछ प्रावधान है, और उस प्रावधान के आधार पर आप पर अब आ, किसी प्रकार का अगर लॉ बनाते हैं तो ऑलमोस्ट वो बहुत ही इंटरेस्टिंग और लोगों के हित में होगा, क्योंकि इसमें काफ़ी सूटेबिलिटी दी गई है और ये मतलब सोशल, इकोनॉमिकल और जुडिशियल एंगल पर बहुत अच्छे से इसको डिफाइन करने का प्रयास किया गया है। इसमें अगर आप अगर जैसे मैं बताने का प्रयास कर रहा हूँ एक एक आर्टिकल, जब पूरे आर्टिकल का जब कंसेप्ट आपको समझ में आ जाएगा तब आप इस चीज को रियलाइज कीजिएगा कि हाँ डीपीएसपी का मतलब क्या है। यहाँ पर इसका अगर एक एंगल से अगर देखने का पर, अगर प्रयास किया जाए, एक पर्पस होता है किसी भी पर्टिकुलरली अगर कोई टॉपिक होता है तो उसका कुछ ना कुछ उसका पर्पस होता है। तो जो डीपीएसपी है उसका जो जो पर्पस है वह as a economic, social, democratic का जो हमारा जो कंडीशन है उसको डेवलप करना है।
मतलब जो हमारा जो डेमोक्रेसी जो होना चाहिए वह सोशली स्ट्रांग होना चाहिए, राइट, इकोनॉमिकली स्ट्रांग होना चाहिए। इसका एक आ, अगर देखा जाए तो एक पर्पस माना जाता है डीपीएसपी का। तो जैसे मैंने आर्टिकल 36 की बात की आपसे कि आर्टिकल जो 36 जो है वह स्टेट को डिफाइन करता है, वहीं आर्टिकल 37 यह क्लियर मेंशन करता है कि मतलब जो भी अगर लॉ बनाए जाते हैं उस लॉ बनाने वाले जो मेंबर होंगे उनका यह मतलब अपना कर्तव्य होना चाहिए कि कि लॉ बनाने से पहले एक बार जो डीपीएसपी है या जिस पार्टिकुलरली जिस जोन के लिए आप लॉ बना रहे हैं उससे संबंधित कोई अगर तथ्य डीपीएसपी में है तो उसको कंसीडर किया जाना चाहिए और उसको कंसीडर करके ही लॉ बनाने जा लॉ बनाया जाना चाहिए। अगर लॉ उसके एंगल से बनाया जाता है तो वह जनता के हित में होगा और एक कल्याणकारी स्टेट को डेवलप करने में काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकता है। तो आर्टिकल 37 का एक कंसेप्ट है इसमें। लेकिन जो काफ़ी हद तक बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट डेवलप होते रहते हैं। जो आगे के जो वीडियो होंगे उसमें हम लोग उसको समझने का प्रयास करेंगे। Fundamental राइट और डीपीएसपी में जो मतलब केशवानंद भारती तक का जो जो केस आया था उसको ऑलरेडी मैंने पिछले वाले वीडियो में उसको बताने का प्रयास किया है। लेकिन जो एक कॉन्फ्लिक्ट जोन है, जैसे मिनर्वा मिल्स का केस हो गया आपका, शंकरी प्रसाद का केस हो गया, जो मतलब एक एंगल से कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो Fundamental राइट की चीज़ें डीपीएसपी में और डीपीएसपी की चीज़ें Fundamental राइट में, इसका क्या कॉन्फ्लिक्ट है, तो वह मेंस का पार्ट बन जाता है। और इसको एक सेपरेट वीडियो में, क्योंकि आज मैं प्रयास करूंगा कि मतलब आर्टिकल की जो भी आ, उसका स्पेशलाइजेशन है उसको बता दूं, और जो मेंस पर्सपेक्टिव जो कॉन्फ्लिक्ट है या आ, जो समरी बेस पे है जिसको एलेबोरेट करना है उसकी बात हम लोग कमिंग वीडियो में करने का प्रयास करेंगे। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आई होगी। तो यहाँ पर अगर मैं आप लोगों को बताने का प्रयास करूँ तो यहाँ पर ऑलरेडी लिखा हुआ है कि Indian Constitution has not originally classified DPSP, but on the basis of their content and direction, they are usually classified into three types. आसान भाषा में इसको अगर समझने का प्रयास किया जाए तो जो हमारा जो जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें मतलब डीपीएसपी का किसी प्रकार का पार्ट नहीं किया गया।
लेकिन इसको मतलब एक अंडरस्टैंडिंग लेवल में लाने के लिए और एक आप कोई भी अगर बुक पढ़ते हैं या कोई टॉपिक पढ़ते हैं तो उससे एक समरी निकलता है, उसका एक वे होता है, उसका एक डायरेक्शन होता है। तो उसी प्रकार का जब डीपीएसपी का जब अध्ययन किया जाता है तो उसके एक अंडरस्टैंडिंग, उसका एक डायरेक्शन, उसका वे, उसका जो समरी निकलता है उससे उसमें तीन पार्ट बनते हैं। और वो तीन पार्ट कौन कौन से हैं तो यहाँ पर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। एक तो होता है कि socialistic प्रिंसिपल, एक होता है गांधीयन प्रिंसिपल्स, एक लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल्स। तो तीन टर्म में बढ़ जाता है हमारा डीपीएसपी। अगर मैं इसको अगर हिंदी में आप लोगों को बताने का प्रयास करूं, socialistic का मतलब ये होता है कि समाजवादी सिद्धांत। तो समाजवादी मैं यहाँ पर डिफिनीशन क्लियर करने का प्रयास करता हूँ, लेकिन आप लोग जब पूरे जैसे socialistic प्रिंसिपल में अगर समाजवादी सिद्धांत जो है, इसमें पांच छह आर्टिकल का ऑलरेडी हम लोग डिस्कस करेंगे, तो इस आर्टिकल से जो एक समरी निकलेगा तो आपको यहाँ पर एक समाजवादी सिद्धांत का एक डिफिनीशन भी समझ आएगा कि अगर आप मानते हैं कि अगर ऐसे लिखते हैं या कोई आंसर लिखते हैं तो आप इसका एक जो भी समरी है उसको वहां पर कोट कर सकते हैं। इन जनरल होता क्या है कि जब हम बहुत सारे बुक में अलग अलग डिफिनेशन पढ़ते हैं तो हमारा भी जो माइंड होता है वो अलग अलग डायरेक्शन में अलग अलग बातों की तरफ डाइवर्ट हो जाता है। लेकिन यहाँ पर अगर हम अपना कॉन्स्टिट्यूशन को अगर समझने का प्रयास करें तो कॉन्स्टिट्यूशन में यहाँ पर पाँच छः सात आर्टिकल हैं जो ये डिफाइन करते हैं socialistic प्रिंसिपल को, तो उसको यहाँ पर जानने का प्रयास करेंगे। तो अगर आसान भाषा में अगर मैं आपको बताऊं तो socialistic प्रिंसिपल इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करता है। इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन दैट मीन्स कि जैसे मैंने आर्टिकल चौदह में Fundamental राइट में बताया था कि अगर मानते हैं कि जो हमारा जो country जो होना चाहिए वी द पीपल जो है हम लोग, उसमें नंबर ऑफ लोग जो है, जो जितने भी लोग हैं वह सोशल एंगल से सभी लोग समान होना चाहिए, इकोनॉमिकल एंगल से सब लोग समान होना चाहिए। सब लोगों का जो भी मतलब अगर न्याय संबंधित कोई अगर प्रावधान होते हैं तो उसमें ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी को मतलब अगर पैसे वाला है तो उसके लिए कुछ अलग से आ, फैसला दिया जाए, अगर कुछ कोई गरीब है, अगर कोई प्रताड़ित है तो उसके लिए कुछ अलग प्रावधान होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। गांधीयन प्रिंसिपल ये कहता है कि जैसे इनका भी मतलब एक गांधीयन अगर सिद्धांत की अगर हम बात करें तो एक प्रकार का एक फिलोसफी है।
जैसे मैं अगर कहूँ कि इनका कहने का मतलब था कि हमारा जो, जो देश का जो शासन होना चाहिए वह नीचे से ऊपर की तरफ होना चाहिए। नीचे से ऊपर होने का तात्पर्य ये है कि जैसे ऊपर से जैसे सेंटर और सेंटर से स्टेट और उस स्टेट से हम लोग कहाँ आते हैं ग्राम पंचायत स्तर पर। उनका कहना था नीचे से ग्राम पंचायत एक छोटा ग्राम सभा से सेंटर तक जाना चाहिए, लेकिन मेन जो पावर जो होना चाहिए that means वह आ, हमारे जो जनता है, जो हमारे ग्राम सभा है, हमारे जो पंचायत है, उसके हाथों में होना चाहिए, राइट। तो इस प्रिंसिपल को गांधी जी मानते हैं। इसमें बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट हैं जो अगर एज ए मेंस पर्सपेक्टिव हम लोग डिस्कस करने का प्रयास करेंगे कि जैसे अगर वर्ण है तो गांधी जो बोलते हैं वो पर जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र होते हैं। तो गांधी ये कहने का प्रयास करते हैं कि जैसे ब्राह्मण है तो ब्राह्मण का लड़का ब्राह्मण वाला कार्य करना चाहिए, अगर क्षत्रिय है तो क्षत्रिय का लड़का क्षत्रिय वाला कार्य करना चाहिए। इससे होता क्या है कि मतलब वो चीजें जो उसका जो प्रीवियसली जो उसका जो कल्चर जो बनते आ रहा है तो उसको वो जो वर्क जो होगा उसको सीखने में ज़्यादा कठिनाई नहीं होगी, जिससे अनएम्प्लॉयमेंट की जो कंडीशन जो ज़्यादा डेवलप नहीं होगी। वहीं बाबा साहब अंबेडकर इस स्टेटमेंट से नाखुश थे। उनका कहने का मतलब ये था कि मतलब किसी प्रकार का वर्ण होना। बहरहाल ये अलग टॉपिक है, इसका अलग फिलोसफी है। जस्ट मैंने अगर इस गांधीयन प्रिंसिपल का यहाँ पर डिस्कस किया तो सोचा आप लोगों को ये चीज़ें बता दूं। एक होता है कि लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल, इसको बोलते हैं उदारता। तो उदारता का मतलब एक आपने कहावत सुना होगा, सर्वधर्म समभाव, ठीक है। जैसे हमारा country है तो country में अभी देखिएगा कि मल्टीपल रिलीजन के लोग हैं और हमारा जो country है वो सेकुलर है। तो आप देखेंगे जो रूल एंड रेगुलेशन होते हैं, जैसे हिंदुज्म, हिंदुज्म के लिए जो समान कॉन्स्टिट्यूशन में जो जो प्रावधान डेवलप है वही प्रावधान है। लेकिन अगर मुस्लिम लोगों में जाते हैं तो उन लोगों का अपना एक लॉ है और उसी लॉ के अकॉर्डिंग चलना है। उसमें जो भी कॉन्स्टिट्यूशन से संबंधित जितने अगर कुछ प्रावधान है वहाँ लागू नहीं होते हैं, लेकिन इन जनरल अभी उसमें कुछ सुधार किया जा रहा है। तो उस एंगल से अगर समझने का प्रयास किया जाए तो उसके लिए यूनिफॉर्म सिविल कोड है। तो यहाँ पर उदारता का ये सिद्धांत ये कहता है कि एक मतलब मैं एग्जाम्पल के तौर पर आप लोगों को समझाने का प्रयास कर रहा हूँ कि तब लोग ताकि आप लोग डिफिनेशन को समझ सके। अब बाकी मैं पूरे अगर आर्टिकल का जब एलोबरेट करूंगा तो उसमें आप पूरे क्रिस्टल क्लियर हो जाइएगा कि इसका रियल मीनिंग क्या है।
तो अगर गांधीयन प्रिंसिपल क्या सॉरी उदार बौद्धिक जो सिद्धांत है हमारा, तो उसमें अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड अगर लागू करते हैं तो उसमें चाहे वह बौद्ध रिलीजन हो, मुस्लिम रिलीजन हो या हिंदू रिलीजन हो, सबके लिए एक कानून होगा और सारे लोगों को एक कानून मानना पड़ेगा। तो एक प्रकार से ये लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल इसकी बात करता है। तो कुल मिला के आप लोगों को इतना स्पष्ट हो जाना चाहिए कि डीपीएसपी क्या है, डीपीएसपी में कुछ इसकी अपनी विशेषताएं हैं, उसको मैंने बताने का प्रयास किया। आर्टिकल 36 को मैंने बताया, आर्टिकल 37 को मैंने बताया। फिर आ, मैंने आ, इसके जितने प्रावधान है इसको तीन पार्ट में बांटा गया है। इस तीन पार्ट को मैंने अलग से आ, क्यों लाया गया, क्या इसके पीछे तथ्य हैं, इसको बताने का प्रयास किया। अब हम यहाँ पर चलते हैं जो socialistic प्रिंसिपल है, इसमें कौन-कौन से आर्टिकल हैं और उस आर्टिकल का क्या मतलब है, इसको जानने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा DPSP socialistic principle definition already मैंने जो चीजें आप लोगों को बताया वही चीजें यहाँ पर लिखा हुआ है। They are the principles that aim to providing social and economic justice and set the path towards the welfare states under the various articles they direct to states to. मतलब वही मैं जो आप लोगों को पहले बताने का प्रयास किया कि एक वेलफेयर स्टेट हमारा बनाना एक इसका एक गोल है, जिसमें हमारा यहाँ पर ऑलरेडी देख रहे होंगे कि सामाजिक आर्थिक न्याय को सुनिश्चित करना इसका एक पर्टिकुलर गोल है, राइट। यहाँ पर जैसे सोशल तौर पर इकोनॉमिकल एंगल के दृष्टिकोण से उसका पर्टिकुलरली जस्टिस होना चाहिए, सामाजिक एंगल से किसी को प्रताड़ित नहीं किया जाना चाहिए, सोशल सोशली तौर पर सबको इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, इकोनॉमिकल एंगल से सबका इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, राइट। तो ये चीजें डिफिनेशन करता है आपका socialistic प्रिंसिपल का। अब इसमें आर्टिकल 38 आता है और आर्टिकल 38 क्या कहता है इसको यहाँ पर जानने का प्रयास करते हैं। Promote the welfare of the people by securing social order through the justice, social, economic and and political and to minimize inequalities, incomes, states, facilities and opportunities. अब आर्टिकल 38 को समझने का प्रयास करते हैं एज ए socialistic प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग। अब आर्टिकल 30 में कि जितने भी लोग हैं, हम भारत के लोग जितने भी लोग हैं, उन लोगों के साथ हर आदमी का एक एक इनकम का सोर्स होना चाहिए, राइट। हर आदमी का अपना एक आ, क्या बोलते हैं उसको, अपना एक स्टेटस होता है, समथिंग लाइक that, प्रतिष्ठा जिसको बोलते हैं। और एक राजनीतिक स्तर पर, समझिए इस चीज को मैं कहने का क्या प्रयास कर रहा हूँ, राजनीतिक स्तर पर न्यायिक न्यायिक उनको न्यायिक तौर पर उनको आ, हर एंगल से उनको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड किया जाना चाहिए। मतलब मैं इसको एक बार और समराइज करने का प्रयास करता हूँ। जो आर्टिकल जो 38 है वह यह सामान्य तौर पर यह स्पष्ट करने का प्रयास करता है कि जो हमारा जो आ, जो हमारा जो लोक कल्याण युक्त हमारा जो स्टेट होगा वह सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय द्वारा सामाजिक व्यवस्था सुनिश्चित करना इसका मेन गोल होगा, राइट। मेरी बातों को आप समझ पा रहे होंगे कि अगर मानते हैं कि पॉलिटिकल एंगल में भी सबका अपना भागीदारी होना चाहिए, सोशली तौर पर सबका अपना पर्टिकुलरली अपना एक अपना भागीदारी होना चाहिए, आर्थिक एंगल से सबको, मतलब मैं जैसे पहले ही बताया, इकोनॉमिकल एंगल से सबको अपना पर्टिकुलरली अपना इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन की कंडीशन होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी को लैंड की बहुत सारी आ, आ, हैं और जो जो दूसरे लोग हैं उनको लैंड है ही नहीं, एक लैंड लॉर्ड लोग बने हुए हैं और किसी के पास कुछ नहीं है, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। तो ये आर्टिकल 38 का बात करता है। तो अगर आप समाजवादी सिद्धांत की अगर बात करते हैं तो आप यहाँ पर आपको इतना जरूर समझ में आ गया होगा कि राजनीतिक, आर्थिक और न्यायिक तौर पर इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होना इसका गोल होना चाहिए, राइट। मेरे ख्याल से आप लोगों को आर्टिकल 38 समझ में आ गया होगा। अब बात करेंगे आर्टिकल 39, और आर्टिकल 39 में लगभग पाँच छह प्रावधान ए बी सी डी करके दिए गए हैं और इसको हम लोग जानने का प्रयास करते हैं। सिक्योर सिटीजन्स माने जो हम जनता है, जनता को सुरक्षित करना और उनके लिए कुछ एक प्रावधान क्रिएट करना, राइट। जैसे अब यहाँ पर इसको आ, मैं पढ़ता हूँ, आप लोग सुनिए। Right to adequate mention of livelihood for all citizens. कितनी अच्छी बातें लिखा गया है कि जितने भी हम भारत के लोग हैं उनके पर्टिकुलरली अपना जो भी जीविका है, जीविका का का एक अपना पर्याप्त अधिकार होना चाहिए कि जो भी लोग हैं उनको जीने के लिए एक आजीविका का साधन होना चाहिए। अगर उनके पास अगर आजीविका का साधन नहीं है तो यह गवर्नमेंट का अधिकार बनता है कि उसको जीविकोपार्जन के लिए कुछ अदर से आ, कुछ अदर वर्क करके देना चाहिए जिससे उसका जीविकोपार्जन जो है वह अच्छा तरीका से चल सके। दूसरी ये बातें होती है कि equitable distribution of material resources of the community for the common goods, right. अब यहाँ पर पहला वाला जो था वो आर्टिकल 39 क्लोज ए है, और ये जो दूसरा पॉइंट जो मैंने पढ़ा वो है आर्टिकल 39 क्लोज बी। अब आर्टिकल 39 क्लोज बी ये कहता है कि कम्युनिटी बेस पे, राइट, जितना भी जो भौतिक संसाधन है उस भौतिक संसाधनों का सब में इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि सिर्फ और सिर्फ एक आदमी को जो भी आ, जो मटेरियल रिसोर्सेस है एक इंसान को ज़्यादा मिल रहा है और किसी को कम मिल रहा है। तो फिर आपको यहाँ क्वेश्चन क्रिएट करेंगे, ठीक है, आ, आप आ, बताने का प्रयास कर रहे हो तो उस एंगल से जितने भी हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट हैं तो उनको तो मटेरियल रिसोर्सेस तो ज़्यादा है, तो उनके लिए तो एक प्रावधान है ना। आप लोग अगर आप पढ़ते होंगे उनके लिए तो मतलब अपने वेलफेयर के तौर पर अपने जो भी जो इनकम होता है उसका कुछ परसेंटेज जो होता है लोगों में खर्च करना होता है। इसीलिए जो अपना वो जो मटेरियल रिसोर्सेस वो लोग ज़्यादा यूज करते हैं तो उसका कुछ परसेंटेज जनता में खर्च करते हैं। कुछ लोग एनजीओ चलाते हैं या कुछ जो गांव होते हैं उसको गोद लेते हैं, उस पर कार्य करने का प्रयास करते हैं। तो ये आर्टिकल आपका 39 क्लोज बी कहता है। अब आर्टिकल 39 क्लोज सी की बात करते हैं। Prevention of the concentration of wealth and means of production. अब जो यहाँ पर बात कहने का प्रयास किया जा रहा है, जो आर्टिकल 39 क्लोज सी, जो भी आ, मतलब आ, आप जो वेल्थ है, जो आपका जो धन है और जो भी आप प्रोडक्शन करते हैं उसका एक जगह पर मतलब उसको क्या एक जगह पर संकेंद्रण नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं हो कि मतलब पार्टिकुलरली किसी एक ही लोग जो हैं वह धन इकट्ठा कर रहे हैं या जो प्रोडक्शन हो रहा है उस प्रोडक्शन का जो भी जो सोर्स ऑफ इनकम जो आ रहा है सिर्फ और सिर्फ एक ही जगह केंद्रित हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। वो आर्टिकल 39 क्लोज सी में कहा गया है, राइट। उम्मीद है आप लोग इस बातों को समझ पा रहे होंगे। अब आर्टिकल 39 क्लोज डी की बात करते हैं। Equal pay for equal work for man and women. अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है कि जितने, चाहे वह औरत है चाहे वह मर्द है, राइट, तो सबके लिए ऐसा प्रावधान किया गया है कि जो भी, अ, अगर समान कार्य के लिए औरत को जितने आप पेमेंट करते हैं उतना ही पेमेंट आप लोगों को, अ, मर्द और औरत दोनों के बीच में करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि वही काम अगर मर्द करता है तो अगर आप उसको अगर सौ रुपये देते हैं तो और उसी वर्क के लिए आप औरत को पचास रुपये नहीं दे सकते हैं। ये आर्टिकल, अ, 39 क्लोज डी में मेंशन है, राइट। लेकिन आप यहाँ सोचेंगे ऐसा होता है नहीं होता है, लेकिन अब, अब होता है नहीं होता है तो सबसे पहले आपको ध्यान में ये बात रहना चाहिए कि आप डीपीएसपी पढ़ रहे हैं ना कि Fundamental राइट पढ़ रहे हैं, राइट। अब हम लोगों ने, अ, 39 क्लोज डी तक पढ़ लिया है। अब, अ, 39 क्लोज ई की बात करते हैं। यहाँ पर preservation of the health and strength of workers and children against forcible abuse. देखिए कितना अच्छी बात है यहाँ पर कहने का प्रयास किया गया है कि जो भी, अ, अ, जो वर्कर्स हैं या बच्चे हैं, राइट, मतलब जो भी वर्कर that means जो काम करते हैं, जो स्लम, अ, जगहों पर रहते हैं, उनको ऐसा, अ, मतलब उनके जो बच्चे हैं उनको आप किसी भी प्रकार से मतलब इलीगली वर्क नहीं ले सकते, राइट। मतलब इलीगली वर्क उनको नहीं लिया जा सकता है। अगर आसान भाषा में इसको अगर मैं आप लोगों को समझाने का प्रयास करूँ तो जो भी कर्मकार के, जो, अ, कर्मकार that means जो वर्कर है के स्वास्थ्य और शक्ति तथा, अ, जो बालकों को बाल श्रम जो होता है उनको आपको मेंशन तरीका से देखना है कि उन पर किसी भी प्रकार का इलीगल हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए। फोर्सेबल मतलब that means कि आप उस पर, अ, जैसे बधुआ मजदूरी वगैरह का नाम आप सुने होंगे कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में लोग जो अगर काम करते हैं तो चलती रहती है, निरंतर रहती है। तो उस टाइप का ऐसा नहीं होना चाहिए कि अगर उसका बच्चा अगर काम कर रहा है तो चलो उसके बच्चे को काम के लिए रख लेते हैं, इस टाइप का कुछ प्रावधान नहीं होना चाहिए, राइट। तो उम्मीद है कि आप लोग ये भी समझ पाए होंगे। उनको पूरा प्रोटेक्ट करना है। अब होता है नहीं होता है आप लोगों के दिमाग में पढ़ने से पहले डीपीएसपी दिमाग में घूमते रहना चाहिए, क्योंकि हम डीपीएसपी पढ़ रहे हैं, राइट।
अब यहाँ इसका जो लास्ट प्रावधान है उसको यहाँ पर समझने का प्रयास करते हैं। Opportunities for the health healthy development of children. ऐसा कुछ प्रावधान होना चाहिए सरकार द्वारा जो जो बच्चे हैं जिसमें न्यूट्रॉन्स की नीड है, उनको स्वास्थ्य के विकास के लिए कुछ अहम कदम उठाना जरूरी होता है गवर्नमेंट के लिए। इस प्रकार का अपॉर्चुनिटी डेवलप करना होगा कि उनका जो शारीरिक जो विकास है उसमें ग्रोथ हो, कुछ इस प्रकार के एक्टिविटी लॉन्च करना पड़ेगा। क्योंकि अगर मैं कहूँ कि अगर कुपोषण संबंधी अगर जितने भी बातें होती हैं तो उस कुपोषण से नंबर ऑफ डिजीज डेवलप होते हैं। अगर नंबर ऑफ डिजीज डेवलप होते हैं तो कहीं ना कहीं हमारा जो country का ग्रोथ रुकता है, क्योंकि जो डिजीज होगा तो डिजीज होगा तो नंबर ऑफ पीपल को डिजीज होगा, और नंबर ऑफ पीपल का डिजीज होगा तो उससे प्रोडक्शन कम होगा, और जब प्रोडक्शन कम होगा तो कहीं ना कहीं उसका असर तो जीडीपी पे पड़ना ही है। और पार्टिकुलरली जो व्यक्ति उस डिजीज से अगर फेस करेगा तो उसमें भी तो नंबर ऑफ मतलब फाइनेंशियल क्राइसिस होना पॉसिबल है। तो इस एंगल से देखिए कितना अच्छा से मेंशन करने का प्रयास किया गया है। तो आर्टिकल 39 का जो अगर आसान भाषा में अगर इसको अगर समराइज करने का मैं आप लोगों के समक्ष प्रेजेंट करूं तो इसका जो मेन प्रावधान है वो है एक लोक कल्याण राज्य की स्थापना करना, राइट, जिसमें यह होना चाहिए कि सामाजिक और आर्थिक तौर पर सब लोगों को न्याय मिलना चाहिए सामाजिक स्तर पर, राइट। सामाजिक स्तर हो गया और आर्थिक स्तर पर सबको न्याय मिलना चाहिए। ऐसा नहीं है कि मतलब कोई लोग प्रताड़ित हो रहे हैं और किसी का दर्जा ऊपर इंक्रीज होते जा रहा है, इस प्रकार का कुछ नहीं होना चाहिए। वो आर्टिकल 38 में मेंशन है। आर्टिकल 39 में बहुत सारे बात कही गई हैं जिसमें आजीविका के साधन संबंधी बातें कही गई हैं, सामूहिक हित की बात कही गई है, धन के संकेंद्रण पर रोक लगाया गया है, पुरुष और पुरुष और स्त्री के समान कार्य समान वेतन की बात कही गई है, फोर्सफुली जो हम वो जो वर्क लेते हैं उस पर रोकने का प्रावधान किया गया है, ऐसा कुछ अपॉर्चुनिटी डेवलप करने की बात कही गया है जिससे जो भी जो बच्चे हैं उनके स्वास्थ्य में डेवलपमेंट हो। अब बात करते हैं यहाँ पर आर्टिकल 39 कैपिटल ए। कैपिटल ए इसलिए लिखा गया कि ये अलग आर्टिकल है और इस आर्टिकल को अलग से जोड़ा गया है 42 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में, राइट। तो इसमें आर्टिकल 39 को ए में ये मेंशन है, promote equal justice and free legal aid to the poor.
कहने का मतलब यह है कि जो भी गरीबी स्तर के लोग हैं उनमें अगर कानूनी संबंधी अगर किसी भी प्रकार का उनको अगर समस्या होता है तो उनको फ्री ऑफ कॉस्ट न्याय देने का प्रयास है। ऐसा नहीं है कि इतने ज़्यादा आज का अगर आप एक आपको बता दें कि जैसे हाई कोर्ट हो गया, सुप्रीम कोर्ट हो गया, सुप्रीम कोर्ट दूर की बात है, आप हाई कोर्ट में जाते हैं उसके जो लॉयर होते हैं उनके चार्जेज इतना होते हैं कि मतलब इंसान उनके पास ही नहीं जा पाता है, उनके डिमांड से ही जो लोग जो होते हैं वो पीछे चले जाते हैं और उनको क्या होता है कि उनको जस्टिस नहीं मिल पाता है। तो इस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए आर्टिकल 39 ये जोड़ा गया है, जिसमें जो न्यायिक तौर पर मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट न्याय दिया जाए, राइट। तो आर्टिकल 39 क्लोज समथिंग क्लोज नहीं है, ये सेपरेट आर्टिकल है। पिछले वीडियो में मैंने बता दिया है आप लोगों को कि क्लोज का क्या मतलब होता है और सेपरेट ए बी सी डी लिखा रहता है उसका क्या मतलब है, आप लोग इस बात को समझ पा रहे होंगे। अब यहाँ पर बात करेंगे आर्टिकल 41 की। अब आर्टिकल 41 क्या कहता है? In case of unemployment, old age, sickness and disablement, secure citizens. बात किया जा रहा है कि जो लोग बेरोजगार हैं, जिनकी एज ज़्यादा हो गई है, चाहे ऐसे कुछ लोग हैं जो डिसेबल हैं, राइट, तो उनका लिए क्या प्रावधान होना चाहिए, उसमें आर्टिकल 41 में ये चीज़ें मेंशन किया गया है। तो उनके लिए है कि, कि अगर जो लोग अनएम्प्लॉयमेंट है उनको काम मिलना चाहिए, राइट। अगर लोग जो हैं, जो बच्चे हैं, अगर वो पढ़ना चाहते हैं लेकिन उनके पास कैपेबिलिटी नहीं है, फैमिली सपोर्ट नहीं है, तो उनका अधिकार होना चाहिए कि उनको एजुकेशन दिया जाए। उसके बाद अगर एक एंगल से अगर देखा जाए तो जैसे जो जो लोग जैसे बूढ़े लोग हो गए, तो बूढ़े लोग हो गए तो उन लोगों को ऐसा चाहिए कि उन लोगों को बूढ़ा पेंशन देना दिया जाना चाहिए, ताकि उन लोगों का मतलब जो अंतिम लाइफ जो है वो अच्छा से चल सके, राइट। तो इसमें ये सारी बातें को मेंशन किया गया है आर्टिकल 41 में। आर्टिकल 41 में कि मतलब हर आदमी जो भी अनएम्प्लॉयमेंट है उन लोगों को काम मिलना चाहिए, जो बच्चे हैं और उनको फैमिली सपोर्ट नहीं है तो उनको शिक्षा मिलना चाहिए। अगर कुछ ऐसे लोग हैं उनको आ, मतलब जैसे बूढ़े लोग हो जाते हैं, और बूढ़े लोग अगर हो जाते हैं तो उन लोगों को आ, मतलब बूढ़ा पेंशन मिलना चाहिए।
कभी-कभी देखते होंगे कि बीमारी की स्थिति ज़्यादा विकसित हो जाती है और उस स्थिति में कुछ ऐसे प्रावधान होना चाहिए ताकि फ्री ऑफ कॉस्ट उनका इलाज हो सके। बशर्ते इस स्तर पर गवर्नमेंट बहुत सारी पहल लेकर के आई है, उस पर कार्य भी कर रही है। काफ़ी हद तक उसमें बहुत सुधार देखा गया है और लेकिन इतना जल्दी सारी चीज़ें पॉसिबल नहीं है क्योंकि हम लोगों का जो पॉपुलेशन है काफ़ी ज़्यादा है और धीरे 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 इसमें सुधार होगा ऐसा हम उम्मीद करते हैं। अब बात करते हैं आर्टिकल 42 की। आर्टिकल 42 में क्या मेंशन किया गया है? Make provision for just and human condition of work and maternity relief. कितना मजे की बात की गई है अभी के समय में, इसको इस पर थोड़ा सा काम किया जा रहा है। आ, मेरे ख्याल से मैं कुछ आ, कुछ प्रावधान देखे थे, कुछ न्यूज़पेपर में मैंने पढ़ा था और अच्छा भी लगा था। सामान्य तौर पर होता क्या है कि जो काम होता है उसमें न्याय संगत, that means justice होना चाहिए। जैसे एक मेल है एक फीमेल है, तो फीमेल के साथ बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशन होते हैं, राइट। तो उनको मतलब मतलब एज ए मतलब मेल और फीमेल बोथ आर डिफरेंट होते हैं और उसमें जो भी आ, मतलब फिजिकल एक्टिविटी होता है कम्प्लीटली डिफरेंट होता है। तो उस डिफरेंट की वजह से उसमें कुछ छूट की बात की जाए, राइट। तो उसमें आर्टिकल 42 में ये चीज़ें मेंशन करने का प्रयास किया गया है कि जिसे जो भी जो मैं थोड़ा सा एक एग्जांपल के माध्यम से बताने का प्रयास करता हूँ। जैसे कुछ जो फीमेल्स हैं उनको प्रसूति संबंध संबंधित कुछ समस्याएँ आ जाती है, तो उस कंडीशन में उन लोगों को कुछ बेनिफिट दिया जाना चाहिए। ऐसा नहीं है कि मतलब सिर्फ और सिर्फ उस एंगल से उनको उस स्थिति में अगर वो किसी जॉब में कार्यरत हैं तो उस स्थिति में उनको वहाँ से हटा दिया जाए, ऐसा स्थिति नहीं होना चाहिए, राइट। उम्मीद है कि आप लोग इस बात को समझ पा रहे होंगे। आर्टिकल 43 पर चलते हैं। Secure a secure a living wages, a decent standard of uh, living and uh, living and social and cultural opportunity for all the workers. मतलब uh, मेरे ख्याल से एक हर इंसान का एक लिविंग वेज होता है, लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड होता है और हर इंसान का अपना सोशल एंड कल्चरल अपना एक्टिविटीज होता है। तो इस आर्टिकल में 43 में यही बात बताने का प्रयास किया गया है कि जो भी आ, लोग हैं अगर कुछ काम करते हैं तो उनका जो वेजेज होना चाहिए वो सिक्योर होना चाहिए। सिक्योर वेजेज का मतलब है कि अगर आप कोई कार्य करते हैं तो उस कार्य के प्रति उनकी सिक्योरिटी ज़्यादा होना चाहिए। एक पार्टिकुलरली एक इन एंगल में अगर मैं आपको बताने का प्रयास करूँ, एक अगर मानते हैं कि अगर अगर ए नाम का कोई कार्य किया जाता है तो उसके लिए सौ रुपये फिक्स है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो चीज़ें कभी वो डिक्रीज हो गई, उनमें सिक्योरिटी होना चाहिए उस काम के प्रति, एक पार्टिकुलरली इन्फ्लेशन के अकॉर्डिंग उसमें इंक्रीमेंट होना चाहिए ताकि उनका लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड जो हो वह टाइम के अकॉर्डिंग उसमें ग्रोथ हो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि मतलब लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड जो होता है वो इन्फ्लेशन के अकॉर्डिंग ही मेंटेन होता है। अगर इन्फ्लेशन आगे बढ़ रहा है, अगर लोगों का जो लिविंग वेजेस जो डिक्रीज कर दिया जाए तो फिर उनकी लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड कैसे इंक्रीज होगी, पॉसिबल ही नहीं है। तो जितने भी स्लम वर्ग के लोग हैं तो उसमें ये चीज़ें इस टाइप की एक्टिविटीज़ डेवलप करके उनको ऊपर लेवल तक लाना होगा, जो इस जो इसमें आर्टिकल थर्टी फोर्टी थ्री में मेंशन किया गया है। अब आर्टिकल 43 ए, अब यहाँ पर 43 ए लिखा है मतलब कि ये ये अमेंडमेंट वाला है। Take step to secure the participation of worker in management of industries. अब जैसे होता क्या है कि जो भी इंडस्ट्रीज होते हैं उसमें जो भी इंडस्ट्रियलिस्ट होते हैं उसमें बहुत सारे इतने रूल एंड रेगुलेशन बना दिया जाता है कि अगर किसी प्रकार का मिस्टेक होता है तो वर्कर को बाहर निकाल दो, कहीं लंबा छुट्टी में चला गया तो चलो भाई यहाँ से इसको हटा दो। तो उसके लिए कुछ एक ऐसे स्टेप लिया जाना चाहिए ताकि वर्करों को इंडस्ट्रीज में अपना एक प्रभुत्व डेवलप हो, उनकी सिक्योरिटी डेवलप हो उसमें। ऐसा नहीं हो कि मतलब अगर कोई कुछ पल के लिए अगर लीव में जा रहा है, उसके साथ बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशन होते हैं, फैमिली इश्यूज होते हैं, environmental इश्यूज होते हैं और नंबर ऑफ इश्यूज होते हैं। उस इशू में जाकर के इंसान जो होता है उस अपने जो जो जॉब क्राइटेरिया होता है उस दबाव में और जो अपने जो फैमिली दबाव होता है उसमें वो इंसान झेल नहीं पाता है। तो उसमें इस प्रकार का कुछ स्टेप लिया जाना चाहिए जिसमें वर्करों का पार्टिसिपेशन हो। उम्मीद है कि आप लोग आर्टिकल 43 ए को समझ पाए होंगे। अब बात करते हैं आर्टिकल 47 की। और 40, 47 आर्टिकल यह कहता है कि raise the level of nutrients and the standards of living of people and improve public health.
Article forty seven का ये सारांश है कि जो भी इंसान है उनके पोषण स्तर को विकसित करने के लिए, उनके जीवन स्तर को डेवलप करने के लिए, उनके जीवन स्तर को ऊंचा करने के लिए एक स्वास्थ्य जो भी हमारा जो पब्लिक हेल्थ है उसमें इम्प्रूवमेंट लाना चाहिए, ताकि इस प्रकार की कोई समस्या, जैसे कुपोषण होता है, मैं पहले ही एग्जांपल दिया, कुपोषण संबंधी समस्या आते ही हैं, ताकि उस प्रकार का समस्या ना हो। और कुपोषण जैसी समस्याएं अगर न होती है तो जो वर्किंग में पार्टिसिपेशन जो होता है, जो नंबर ऑफ पीपल का, वह ज़्यादा होता है, राइट। उम्मीद है कि आप इस बातों को समझ पाए होंगे। तो यहाँ पर हमने डीपीएसपी गांधीयन प्रिंसिपल, इसकी बात हम लोग आ, कल के वीडियो में करेंगे। और यहाँ पर मैंने सिर्फ और सिर्फ आर्टिकल 47 तक ऑलरेडी यहाँ पर मेंशन कर दिया है। उम्मीद है आप लोगों को समझ में आया होगा। और इसमें अगर किसी भी प्रकार की अगर क्वेरी होती है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तब तक आप मुझे इजाज़त दीजिए, कल मिलते हैं। और इसके आगे वाला जो भी वीडियो होगा उसमें हम लोग जो गांधीवादी सिद्धांत है और उदारवादी सिद्धांत है उसकी बात करेंगे। तो यहाँ पर आप लोगों को उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को जो जो भी समरी है आ, समाजवाद का आप लोगों को समझ में आ गया। तो मतलब आर्टिकल 38 से लेकर 47 तक हमने जो बात किया उसको एक बार आप किसी बुक में पढ़ने का प्रयास किया प्रयास कीजिएगा और समझने का प्रयास कीजिएगा। इससे आपको एक समाजवाद का डेफिनेशन जो होगा वह क्लियर होगा। Thank you.